हर हर महादेव दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Shashi's Tadka Kitchen में। आज मैं आप सभी के लिए लेके आई हूँ नई रेसिपी में paneer masala और साथ में है मज़ेदार इसके साथ खाने के लिए laccha paratha.
हेल्दी
और फिर तो सभी रहना चाहते हैं, पर कभी-कभी तो कुछ अच्छा सा खाने का मन सभी का कर जाता है। आसान सी रेसिपी है पर बहुत ही स्वादिष्ट बनेगा और कभी-कभी फेस्टिवल हो या फिर पार्टी हो या छोटी-मोटी पार्टी हो, सभी के लिए आप इस रेसिपी बना सकते हैं। और इस रेसिपी की खास बात यह है कि ये झटपट बन करके तैयार हो जाता है। इसको बनाना बेहद आसान है और इन दोनों का कॉम्बिनेशन बिल्कुल फिट है। तो चलिए फिर आज की नई रेसिपी पनीर बटर मसाला और laccha paratha की रेसिपी शुरू करते हैं।
हैं।
सबसे पहले यहाँ हम ग्रेवी बनाने की तैयारी करेंगे। तो यहाँ पर मैंने लिया है पाँच प्याज और लहसुन ले लिया है आठ दस कली, एक इंच अदरक का टुकड़ा, एक हरी मिर्च, दो टमाटर और 250 ग्राम पनीर लिया है। इन सभी को हम दरदरा सा ग्राइंड कर लेंगे। चॉपर में भी इसको चॉप करके ले सकते हैं। तो देखिए कुछ इस तरीके का हम प्याज टमाटर को इस तरीके से दरदरा सा पीस करके ले लेंगे। बस इससे ज़्यादा हमें इसको नहीं पीसना है, यानी पेस्ट जैसा नहीं बनाना है, इस बात का ध्यान रखिएगा। गैस पर रख दिया था कढ़ाई। कढ़ाई में दो बड़ा चम्मच मैंने सरसों का तेल डाल दिया है। तेल को खूब अच्छे से गर्म करना है। तड़के के लिए एक तेज पत्ता, एक चम्मच जीरा और एक बड़ी इलायची, दो लौंग, एक छोटा टुकड़ा जावित्री का, एक छोटा टुकड़ा दालचीनी का, इन सभी को डाल करके तड़का लगा लेना है। उसके बाद प्याज को और लहसुन को इन सभी को डाल करके हल्का सुनहरा होने तक भून लेना है। तो इस तरीके से जब भून जाए प्याज तो हमें टमाटर भी डाल देना है और इसको भी चलाते हुए भून लेना है। टमाटर प्याज ये सभी अच्छे से पक जाए इसके लिए हम टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल देंगे। तो एक चम्मच नमक डाल देना है और कुछ सूखे मसाले भी इसी टाइम हम डाल देते हैं ताकि वो पक जाए। अब इसी स्टेज पर कुछ फ्लेवर के लिए मसाले डाल देते हैं। एक चम्मच डाल दिया है कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, हाफ टी एस पी डाल दिया है इसमें हल्दी पाउडर, टू टी एस पी डाल दिया है धनिया पाउडर और हाफ टी एस पी देगी मिर्च ये भी डाल देना है। और इसमें हाफ टी एस पी ही डाल देंगे गरम मसाला। तो इसको डाल करके इन सभी मसालों को अच्छे से मिक्स करके लो टू मीडियम फ्लेम पर आराम से भून लेना है। और हाँ, दरदरा कुटा हुआ इसमें लहसुन डाल देना है। लहसुन को मैंने अलग से कूट करके लिया है, आप चाहे तो उसी प्याज के साथ ही इसको ग्राइंड कर सकते हैं। मैंने लहसुन को अलग से कूट करके लिया था। सभी चीज़ों को मिक्स कर लिया है, कवर करके पाँच मिनट के लिए पका लेना है मसालों को। जैसे ही मसाले से खुशबू आने लगी है तब यहाँ पर डाल देना है इसमें एक बड़ा चम्मच बटर का। और यहाँ पर दो बड़ा चम्मच मैंने फ्रेश ताज़ी घर की दही लिया है, वो डाल देना है। और अच्छे से गैस का फ्लेम लो करने के बाद इन्हें डालना है दही और बटर को मिक्स करना है मसालों के साथ, चलाते हुए मिक्स कर लीजिए।
और जब अच्छे से ये मिक्स हो जाए तो कवर करके इसको भी हमें पाँच मिनट कवर करते हुए पका लेना है। तो देखिए पाँच मिनट हो गया है। लो फ्लेम पर मसालों को खूब अच्छे से मैंने भून लिया है और इसमें से ऑयल सेपरेट होने लगा है। ये इंडिकेशन है कि मसाला अच्छे से हमारा पक चुका है। तो चलिए इसमें डाल देते हैं पनीर। तो पनीर को बड़े बड़े टुकड़ों में मैंने काट लिया है और डाल करके अच्छे से मिला लेना है। दो तीन मिनट के लिए मसालों के साथ इसको भून लेना है। तो अच्छे से मिलाते हुए मैं भून लूँगी और ये paneer masala बहुत ही स्वादिष्ट लगता है। laccha paratha हो या सिंपल रोटी हो, नान, चावल किसी के साथ भी बहुत अच्छा लगता है। तो देखिए यहाँ पर तवे पर मैंने एक बड़ा चम्मच रोस्ट कर लिया था कसूरी मेथी। तो कसूरी मेथी को हाथों से मसल करके इस तरीके से डाल देना है। डालने के बाद हल्का गुनगुना पानी डाल देंगे। तो एक कप मैंने यहाँ पर पानी का इस्तेमाल किया है और अच्छे से मिक्स करने के बाद इसको कवर कर देना है, पाँच मिनट पकने देना है। जब तक मेरी सब्ज़ी पक रही है तब तक यहाँ पर हम बना लेते हैं अपना laccha paratha. तो नॉर्मल गेहूँ का आटा वहीं रोटी के लिए जो गूँथते हैं वहीं गूँथ करके तैयार किया है। इसमें कुछ भी मैंने नमकीन या मोयन कुछ भी नहीं दिया है, यानी कहने का मतलब नॉर्मल आटा ही है। तो इसी से laccha paratha बनाना है, फिर भी खस्ता, करारा और क्रिस्पी ये laccha paratha बन करके तैयार होगा। तो जैसे रोटी आप बेल करके तैयार करते हैं वैसे ही इसको भी बेल करके तैयार कर लीजिए। एक रोटी मेरी बन गई है। इसके ऊपर घी या बटर लगाना है। रोटी के ऊपर अच्छे से घी या बटर लगाने के बाद थोड़ा सा आटा डस्ट कर दीजिए। तो इस तरीके से स्प्रिंकल कर दीजिए आटे को। और देखिए इस तरीके से एक साइड से उठाना है और एक के ऊपर प्लेट जैसा बना लेना है। बचपन में आप सभी को याद होगा कि कागज़ के पंखे हम इसी तरीके से गर्मियों में बनाया करते थे। सबको याद होगा, शायद सबने बनाया भी होगा, मैंने तो बहुत बनाया है। तो आज यहाँ पर इस तरीके से laccha paratha बन रहा है और इस तरीके से फोल्ड करने के बाद किनारे को भी चिपका देना है आपस में और थोड़ा सा हाथों से इसे लंबा कर लेना है, ज़्यादा मत खींचिएगा क्योंकि ये मैदा नहीं है, आटा है, इसलिए ये टूट जाएगा, यानी इसके टूटने के चांस ज़्यादा हैं। तो ज़्यादा अगर खींचेंगे तो ये टूट जाएगा और ये बिखर जाएगा, इसलिए इसे ज़्यादा मत खींचिएगा। और इस तरीके से राउंड करते हुए आप इसे चकली जैसा बना लीजिए और नीचे ला करके किनारे के पोर्शन को दबा दीजिए और लीजिए, ये एक laccha paratha का लोई बन करके तैयार है। तो सूखा आटा लगाते हुए हल्के बेलन से दबाते हुए इसको बेल करके तैयार कर लीजिए।
और थोड़ा सा जैसे ही आप पूड़ी के शेप में बेल करके तैयार कर लेंगे, तब इसके ऊपर से आप डाल दीजिए कलौंजी। मंगरेल को डालने के बाद हल्के से दबाते हुए बेलन से आप बेल करके तैयार कर लीजिए। तो ज़्यादा दबाव देते हुए मत बेलिएगा। और देखिए ये आटा है तो किनारों से ये फट रहा है, तो कोई बात नहीं है, ये आटा है तो थोड़ा बहुत ये किनारों से फटता है, पर यहाँ पर laccha paratha आपका मस्त बिल्कुल बन करके तैयार होगा। तो जैसे ही आप बेल ले तो इसको डाल दे तवे पर, गरम तवे पर डाल करके उलट पलट करके इसको घी या बटर लगाते हुए दोनों साइड से क्रिस्पी होने तक सेक लेना है। बस कुछ नहीं करना है, इसको घी या बटर लगाते हुए पलटे से दबाते हुए अच्छे से सेक लीजिए। तो दोनों side low to medium flame पर इस पराठे को अच्छे से सेक लेना है। तो बाकी laccha paratha भी इसी तरीके से बना करके सभी को सेक लेना है। और ये laccha paratha बटर paneer masala के साथ बहुत ही अच्छा लगता है, दोनों का कॉम्बिनेशन बहुत अच्छा है। जब कभी भी कुछ अच्छा सा खाने का मन करे तो झटपट बनाइए बटर paneer masala और साथ में laccha paratha. दोनों रेसिपी मेरी बन करके तैयार है, फटाफट से प्लेटिंग कर लेते हैं। तो लीजिए, प्लेटिंग मैंने कर ली है। अब बारी आती है टेस्टिंग की, तो चलिए फटाफट से टेस्ट कर लेते हैं। तो लीजिए दोस्तों, मैंने तो laccha paratha और बटर paneer masala बना करके टेस्ट भी कर लिया और खा भी लिया और वाकई में बहुत अच्छा बना था। सिंपल घर के सामान से ही बन करके ये रेसिपी तैयार हो जाता है। तो आप भी बनाइए और, और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आज की रेसिपी आप सभी को कैसा लगा। फिर मिलूंगी एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए bye bye, thanks for watching, bye bye.